हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Alpha Institute में। तो बच्चों, आज की क्लास में मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ चैप्टर नंबर थ्री का लघु उत्तरीय प्रश्न, ठीक है, जो कि आपके एग्जाम में दो नंबर तीन नंबर के आते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास हमारी लघु उत्तरीय प्रश्न यानी कि शॉर्ट टाइप जो क्वेश्चन आते हैं उससे होने वाली है। तो आप सभी लोगों को हर रोज की तरह जैसे आप रोज करते हैं वैसे ही आपको पेन और कॉपी लेके बैठना है, ठीक है। और पेन और कॉपी लेने का मतलब ये नहीं है कि बस नाम का आप लेके बैठ जाए, आपको चीज़ों को नोट भी करना है। और क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी बच्चों को बता देना चाहती हूँ कि यहाँ पे बोर्ड परीक्षा 2024 की, ठीक है, बोर्ड परीक्षा 2024 यानी कि शिखर बैच, यहाँ पे यहाँ पे आप आप लोगों की ट्वेल्थ वालों की क्या हो रही है, तैयारी करवाई जा रही है। और लक्ष्य हमारा क्या है, 90 प्लस है, ठीक है। और इस बैच से ज्वाइन होने के लिए, शिखर बैच से ज्वाइन होने के लिए बच्चे आपको Alpha Institute pro application app को डाउनलोड करना होगा। इस ऐप को डाउनलोड करके आप हमारे शिखर बैच से ज्वाइन हो सकते हैं। या अगर कोई भी आपको दिक्कत होती है तो 930 577 1375 इस नंबर पे भी कॉल करके आप बात कर सकते हैं, ठीक है, या जानकारी ले सकते हैं कोई भी अगर आपको दिक्कत है। अब इस, इस बैच में आपको प्रोवाइड क्या किया जा रहा है, इसमें आपके डेली लाइव क्लासेज हैं, ठीक है, डेली 10 से 12 घंटे की लाइव क्लासेस होती हैं, लाइव डाउट क्लासेस है, ऑनलाइन टेस्ट है, हर हफ्ते में सैटरडे को ऑनलाइन टेस्ट, स्टडी मटेरियल है, ठीक है, कंप्लीट सिलेबस थियरी है, ठीक है, थियरी प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मॉडल पेपर है, गैस पेपर है। यानी कि इस बैच को आप अगर आप ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पे आपको इतनी पूरी तैयारी करवाई जा रही है। तो जो भी बच्चा इच्छुक है हमारे इस बैच से ज्वाइन होने के लिए तो वो आज ही alpha institute pro application app को डाउनलोड करे और हमारे शिखर बैच से ज्वाइन होके वो भी अपनी तैयारी को स्टार्ट कर दे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इस बैच में ज्वाइन होके अपनी तैयारी को बेहतरीन बना रहे हैं। तो आपके पास भी एक अच्छा मौका है अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाने के लिए, अपने क्लास में अच्छे नंबर लाने के लिए आपको 95 यानी कि 95 प्लस लाने के लिए आपको भी मौका है। तो जो भी बच्चा इच्छुक है वो हमारे शिखर बैच को ज्वाइन कर सकता है। तो ज्वाइन करने के लिए या तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करें या तो इस नंबर पे कॉल करके जानकारी ले ली। ओके, चलिए, तो आज की क्लास हमारी क्या होने वाली है, आज की क्लास में हम बात करेंगे, ठीक है, आज की क्लास में जो हमारी क्लास है, ठीक है, किसकी है, class twelfth, class twelfth biology, okay, biology, क्योंकि बीच बीच में बच्चे आते हैं ना, पूछते हैं किस चीज की क्लासेस चल रही है, बताने के बाद भी, तो बायोलॉजी और कौन सा चैप्टर नंबर थर्ड है, कौन सा चैप्टर नंबर थर्ड का जो आपका चैप्टर कौन सा है, manav janan. तो manav janan वाले चैप्टर में हमने देखो, manav janan वाला जो हमारा चैप्टर है, इस चैप्टर में हमने क्या क्या पढ़ लिया, देखो हमने थियरी पढ़ ली, कंप्लीट थियरी पढ़ ली है वन शॉट में, प्लस हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पढ़ लिया है। अब हम क्या पढ़ेंगे, अब हम पढ़ेंगे शॉर्ट क्वेश्चन।
ठीक है, ये भी आपके एग्जाम में पूछता है। ओके, तो ये भी आपको क्या करने हैं, तैयार करने हैं। तो सीधे क्लास की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला बच्चा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पूछता क्या है कि शुक्राणु में एक्रोसोम का क्या महत्व है। शुक्राणु में, शुक्राणु का डायग्राम आप सबको पता है, कोई भी बच्चा ऐसा नहीं होगा कि जो बोलेगा कि नहीं मुझे शुक्राणु का तो डायग्राम ही नहीं पता, मैं तो जानता ही नहीं शुक्राणु क्या है। तो शुक्राणु में यहाँ पे बच्चे क्या होते हैं, एक्रोसोम होते हैं। तो शुक्राणु में एक्रोसोम का महत्व क्या होता है, तो इस महत्व को देखने के लिए देखो यहाँ पे आपका क्या है कि शुक्राणु के शीर्ष भाग में, शुक्राणु के शीर्ष भाग में केंद्रक के ऊपर एक टोपी के समान रचना एक्रोसोम पाई जाती है। यानी कि ये जो टोपी वाला संरचना है ना यहाँ पे देखो, ठीक है, ये जो टोपी वाली संरचना होती है ना, इसमें होते हैं एक्रोसोम और यहाँ पे होते हैं केंद्र। तो शुक्राणु के शीर्ष भाग में ये क्या होता है बेटा, हेड वाला पार्ट्स होता है, ठीक है, ध्यान देना, इस वाले पार्ट्स को क्या बोलते हैं, हेड वाला। तो शुक्राणु के शीर्ष भाग में यानी कि हेड भाग में केंद्र के ऊपर, यानी कि यहाँ इस केंद्र के ऊपर टोपी के समान रचना एक्रोसोम पाई जाती है। इस टोपी के जो टोपी की नुमा संरचना है इसको क्या बोलते हैं, एक्रो, एक्रोसोम, ठीक है। इससे स्रावित हाइल हाइलुरोनिडेज एंजाइम, इनके द्वारा क्या हो रहा है, एंजाइम स्रावित हो रहा है। इनके द्वारा क्या स्रावित हो रहा है बच्चा, एंजाइम, और उस एंजाइम का नाम क्या है, हाइलियो, हाइलुरोनिडेज एंजाइम। मादा अंडाणु के बाहर उपस्थित द्वितीयक भित्ति को भेदने का कार्य करता है, यानी कि जे, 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 जेना सेल्यूपेडा जो होता है, ठीक है, उसको क्या करता है, यानी अंडाशय की जो क्या होती है द्वितीयक भित्ति होती है, अंडाशय की जो क्या है सेकेंड लेयर है, इस सेकेंड लेयर का ये एंजाइम यानी कि हाइलुरोनिडेज एंजाइम भेदने का कार्य करता है, जिससे शुक्राणु अंडाणु में प्रवेश करके उसे निषेचित कर सके। तो बच्चा शुक्राणु में एक्रोसोम का क्या महत्व होता है, सिंपल सी भाषा में कि जब क्या होगा अंडाणु, और हमें बोलते हैं कि निषेचन की क्रिया में नर और मादा युग्मक के संलयन की क्रिया क्या कहलाती है, निषेचन कहलाती है। तो ये नर और मादा कैसे संलयित होते हैं, तो यहाँ पे जो एक्रोसोम होते हैं, इस एक्रोसोम में होते हैं एंजाइम, और एंजाइम का नाम होता है हाइलुरोनिडेज एंजाइम। ये एंजाइम क्या करता है, अंडाणुओं की द्वितीयक भित्ति को भेद कर क्या करता है, अंडाशय के अंदर घुसता है, और अंडाशय के अंदर घुसने के बाद जिससे शुक्राणु अंडाणु में प्रवेश करके उसे क्या कर देगा, निषेचित कर देगा, ठीक है। उस भित्ति में घुसेगा तो वहां पे जो होगा अंडाणु, अंडाणु क्या करेगा, शुक्राणु को निषेचित कर देगा, तो क्या बन जाएगा, जाइगोट बन जाएगा। अब जाइगोट बनेगा तो ये प्रोसेस आगे बढ़ेगी और एक नए जीव का क्या होगा, निर्माण होगा। नेक्स्ट, ठीक है।
आवर्त आर्तव चक्र क्या है? ये भी मैंने जब आपको थियरी पढ़ा रहा था, मैंने मैं जब चैप्टर में पढ़ा रही थी तो उसमें मैं बच्चा आपको बोली थी कि आर्तव चक्र बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछता है। तो आर्तव चक्र क्या है? तो मादा में जनन काल के प्रारंभ के साथ ऋतुस्राव, ठीक है, ऋतुस्राव प्रारंभ होता है। मादा में जनन काल के प्रारंभ के साथ ऋतुस्राव प्रारंभ होता है, जो जनन काल की समाप्ति के पश्चात रुक जाता है। ठीक है, तो इस काल के प्रति माह अंडाशय से एक अंडे के उत्सर्जन होता है और निषेचन न होने की स्थिति में गर्भाशय की दीवार एवं अंडाशय में चक्रीय परिवर्तन होते हैं और इस चक्र को ही मासिक या आर्तव चक्र कहते हैं। सिंपल से भाषा, आर्तव चक्र की बच्चा, आर्तव चक्र की तीन प्रवस्था होती है। ठीक है, मादा में जनन काल के प्रारंभ के समय, जैसे ही हमें बोलते हैं कि मादा में महिला के अंदर जो जनन काल का प्रारंभ होता है बच्चा, वो प्रारंभ होता है 10 से 12 साल के, अगर वो लड़की होगी तो उसमें जनन काल का प्रारंभ स्राव होगा। जब जनन काल का प्रारंभ स्राव होता है तो उसमें ऋतुस्राव भी होता है। ठीक है, क्या होता है? ऋतुस्राव की भी क्रिया स्टार्ट होती है। ठीक है, यहीं पे होता है जो जनन काल की समाप्ति के पश्चात रुक जाता है, यानी कि जब क्या होगा, जनन काल की हमारी समाप्ति हो जाएगी, यानी कि जब अंडे का निर्माण होना बंद हो जाएगा, तो एक अवस्था आती है जिसको बोलते हैं रजोन, रजोन वृत्ति अवस्था कहते हैं। तो जब अंडे का निर्माण रुक जाएगा तो रजोनिवृत्ति की भी क्रिया भी रुक जाएगी। ठीक है, इतनी बातें क्लियर, यहाँ तक क्लियर हो गया। इस काल में प्रति माह अंडाशय से एक अंडे का उत्सर्जन होता है। अब देखो आर्तव चक्र की जो प्रवस्था होती है, ये तीन प्रवस्था होती है। एक होती है आपकी दस से बारह बोले, ठीक है, या दस से बारह से ज्यादा। एक होती है आपकी बारह से चौदह या चौदहवें दिन ओव्यूलेशन होता है, और फिर आपके हम बोलते हैं कि जो हमारी मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है प्रत्येक अट्ठाईस दिन की होती है, जिसको बोलते हैं पीरियड्स। क्या बोलते हैं? पीरियड्स, मासिक धर्म या मासिक अवस्था बोलते हैं। तो इन दिनों यहाँ पे दस से बारहवें दिन क्या होता है, हार्मोन्स का सिक्रेशन होता है और हार्मोन से सिक्रेशन से अंडे का निर्माण होता है। जब अंडे का निर्माण हो जाता है तो चौदहवें दिन ओव्यूलेशन की क्रिया होती है, और ओव्यूलेशन की क्रिया के बाद यानी कि हम बोलते हैं कि दो से तीन, यानी कि दस से चौदह से सत्रहवें दिन या दस से सत्रहवें दिन तक संबंध बनाने से रुकना चाहिए, क्योंकि इस टाइम गर्भधारण की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर ओव्यूलेशन के टाइम यहाँ पे एग का, ठीक है, यहाँ पे शुक्राणु मिल जाएगा, शुक्राणु फर्टिलाइज हो जाएगा, तो क्या होगा, आर्तव चक्र की क्रिया समाप्त हो जाएगी। लेकिन क्या होगा, यहाँ पे क्या हो रहा है कि प्रति माह अंडाशय से एक अंडे का उत्सर्जन होता है और निषेचन की न होने की स्थिति में गर्भाशय की दीवार एक अंडाशय में सक्रिय परिवर्तन होता है। यानी कि जब यहाँ पे अंडा ओवुलेशन हुआ, अंडोत्सर्गी क्रिया के द्वारा जब अंडा एम्पुला में पहुँचा तो वहाँ पे क्या होगा, रिप्रोडक्शन नहीं होगा। जब रिप्रोडक्शन नहीं होगा तब जाके क्या होगा, अगर रिप्रोडक्शन की क्रिया नहीं हुई तो रिप्रोडक्शन की क्रिया नहीं होने के बाद क्या होगा, आवर्त चक्र स्टार्ट होगा। एग्जाम्पल देखो, यहाँ से समझो, यहाँ से समझने का देखो सिंपल सा तरीका है, मेरा समझाने का बस एक ही मुद्दा है कि आपको बस चीजें समझ में आ जाए। देखो ये क्या है, मैं फीमेल पार्ट्स को बना रही हूँ, ठीक है, गर्भाशय, रुको, ठीक है, उसके बाद क्या है, यहाँ से थोड़ा सा पतला, फिर यहाँ से चौड़ा, फिर यहाँ से पतला, और यहाँ पे फिंगर लाइक स्ट्रक्चर, यहाँ पे भी पतला, यहाँ से थोड़ा पतला, फिर थोड़ा सा चौड़ा, फिर आगे चल के क्या हो जाएगा, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर। यहाँ पे क्या होते हैं, दो ओवरी होते हैं। हम क्या बोलते हैं कि ओवरी के अंदर, इस ओवरी के अंदर, इसके अंदर क्या होता है, अंडे का निर्माण होता है। अब अंडे का बच्चा निर्माण कैसे होता है, सारी प्रोसेस हमने जब चैप्टर को पढ़ा था तो वहां हो गया। यानी कि यहाँ पे जब क्या होगा, 10 से 12वें दिन क्या होगा, जब हार्मोन्स का स्रावण होगा, और कौन सा हार्मोन्स बच्चा, ल्यूटिनाइजिंग, यानी कि एफ एस एच और एल एच हार्मोन्स के स्रावण से, और कौन सा बच्चा आपका प्रोजेस्ट्रॉन जो हार्मोन्स होगा, इसका जब स्रावण होगा तो यहाँ पे अंडे का निर्माण होगा। फिर एफ एस एच और एल एस एच हार्मोन्स का जब स्रावण होगा तो इस हार्मोन्स के स्रावण से ये अंडा कहाँ चला आएगा, ये झिलरी के द्वारा। इसको बच्चे क्या बोलते हैं, झिलरी। क्या बोलते हैं, झिलरी। मुझे नहीं लगता कि नेमिंग करने की जरूरत है, फिर भी मैं कर दे रही हूँ। इसको बोलते हैं एम्पुला। एम्पुला हिंदी में बोलते हैं तुम्बिका, तुम्बिका, ओके। इसको बोलते हैं संकीर्णन पथ, संकीर्णन पथ, ओके। इस वाले भाग को बोलते हैं फंडस। क्या होता है, फंडस, ठीक है। गर्भाशय बनाई देती हूँ, गर्भाशय ग्रीवा, गर्भाशय नाल, ठीक है, गर्भाशय ग्रीवा और क्या हो जाती है, गर्भाशय नाल, और क्या हो जाती है, योनि, और योनि को क्या बोलते हैं, वेजाइना, ठीक है, वेजाइना। अब देखो हम ये बोलते हैं कि इसकी तीन, एक लेयर देखो ये होती है और एक लेयर ये होती है, दो लेयर हो जाएगी, और ये क्या होती है, एक तीन लेयर होती है। इतनी बातें समझ में आ गई आपको, आपने पढ़ रखा है। अब देखो यहाँ पे मैं क्या बोल रही हूँ, यहाँ पे देखो जब क्या होगा, दो कपल्स के बीच सेक्सुअल इंटरकोर्स होगा, सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान जब स्पर्म क्या करेगा, स्पर्म कहाँ पहुंचेगा, यहाँ पे अंडोत्सर्ग के दौरान अंडे पहुँच गए, ठीक है, अंडोत्सर्ग के दौरान यहाँ पे अंडा पहुँच गया है।
अब अंडा कैसे पहुंचेगा? क्योंकि अंडे के पास तो कोई हाथ पांव होते नहीं, तो यहाँ पे क्या होती है, सीलिया होती है। इस सीलिया के माध्यम से जो अंडा होता है एम्पुला में पहुंच जाता है। तो जब अगर यहाँ पे स्पर्म गया, यहाँ पे अगर स्पर्म गया तो दोनों क्या हो जाएंगे, फ्यूज हो जाएंगे, यहाँ पे निषेचन हो जाएगा, तो आवर्त चक्र की व्यवस्था क्या हो जाएगी, रुक जाएगी। लेकिन यहाँ पे यानी कि सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं हुआ, जब ओवुलेशन का टाइम था वहाँ पे स्पर्म नहीं पहुंचा, स्पर्म एग को नहीं मिला, अंडे ने क्या किया, स्पर्म का वेट किया। जैसे हम करते हैं ना, किसी का वेट करते हैं वो आदमी हमें धोखा देता है, है ना। कभी कभी होता है ना कि हम किसी का बहुत दिल से बहुत चाह से वेट करते हैं और हमें वो, वो व्यक्ति क्या करता है, मेन टाइम पे धोखा देता है। वही यहाँ पे वही बात है कि यहाँ पे जो अंडोत्सर्ग की क्रिया हो जाती है तो इसको, इस अंडे की इच्छा होती है कि भाई हमारे पास स्पर्म आए और उसके साथ मैं फ्यूज हो जाऊं, उसके साथ मैं मिल जाऊं और मिलने के बाद एक नए जीव की क्या करूं, उत्पत्ति करूं। जब यहाँ पे स्पर्म इसको क्या कर देगा, धोखा दे देगा, ठीक है, धोखा दे देगा, तो यहाँ पे क्या होगा, ये फ्यूज नहीं हो पाएगा। तो 24 घंटे के बाद, 24 घंटे के बाद ये बेचारा क्या हो जाएगा, मर जाएगा। यानी कि वेट करते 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 थक के क्या हो जाएगा, अपनी जान दे देगा। ऐसा होता है ना, ऐसा आप लोग जानते हैं ना, कभी कभी क्या होता है कि कुछ वैसे लोग होते हैं जो अपनी जान देते हैं, तो यहाँ पे इसकी बेचारी क्या हो जाएगा, डेथ हो जाएगी, ठीक है। जब डेथ हो जाती है तो यहाँ के देखो हम ये बोलते हैं कि जो गर्भाशय हमारा होता है, गर्भाशय तीन स्तरों से, ये होता है पेरीमेट्रियम और ये होता है मायोमेट्रियम और ये होता है एंड्रोमेट्रियम, एंड्रोमेट्रियम। तो देखो एंड्रोमेट्रियन और अंडाशय के अंदर की लेयर क्या होती है, टूटने लगती है। जब अंडा निषेचित नहीं होता तो ये, ये वाली गर्भाशय की दीवार की लेयर और अंडाशय के अंदर की लेयर क्या होती है, टूटने लगती है और यही क्या होता है, ब्लड के रूप में, ठीक है, किसके रूप में, ब्लड के रूप में। टूटने के बाद क्या होगा, ब्लड के रूप में क्या किया जाता है, उसको स्राव किया जाता है। इसी को क्या बोलते हैं, मासिक धर्म। क्या बोलते हैं, मासिक धर्म बोलते हैं या रजोधर्म भी बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो स्टार्ट होता है उसको रजोधर्म या एक नाम और बोलते हैं रजोदर्शन। क्या बोलते हैं, रजोदर्शन, ठीक है, पहले बार का। और जब खत्म होगा तो उसको बोलते हैं रजोन, रजोन वृत्ति। क्या बोलेंगे, रजोन वृत्ति। तो ये होते हैं आवर्त चक्र। मुझे I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा ये सारी चीजें, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, फर्टिलाइजिन तथा एंटी फर्टिलाइजिन प्रक्रिया पर टिप्पणी लिखिए, टिप्पणी कीजिए। फर्टिलाइजिन तथा एंटी फर्टिलाइजिन प्रक्रिया पे क्या करना है आपको, टिप्पणी लिखना है। आप देखो, निषेचन के पूर्व अंडाणु से फर्टिलाइजिन का स्रावण करता है। निषेचन के पूर्व अंडाणु से फर्टिलाइजेशन का स्रावण करता है और यह शुक्राणु की सतह पर एंटी फर्टिलाइजिन नामक ग्राही से क्रिया करता है, जिसके फलस्वरूप दोनों में आसंजन हो जाता है, ठीक है। यानी कि फर्टिलाइजिन फर्टिलाइजिंग तथा एंटी फर्टिलाइजिंग प्रक्रिया में टिप्पणी लिखना होगा तो आप क्या लिखोगे कि निषेचन के पूर्व अंडाणु से फर्टिलाइजिंग का स्रावण करता है। यानी कि जब निषेचन की क्रिया फर्टिलाइजेशन से पूर्व क्या होता है, अंडाणु से फर्टिलाइजिन का स्रावण करता है और ये शुक्राणु की सतह पर एंटी फर्टिलाइजिन नामक ग्राही से क्रिया करता है। अब देखो क्या होगा, जैसे ही निषेचन के पूर्व अंडाणु से क्या होगा, फर्टिलाइजिन नामक आ, का स्रावण होगा, तो ये क्या करेगा कि शुक्राणु की सतह पर एंटी फर्टिलाइजिन नामक ग्राही से, एक क्या होती है, एंटी फर्टिलाइजिन नामक ग्राही होती है, उसे क्या करता है, क्रिया करता है, जिसके फलस्वरूप दोनों में आसंजन हो जाता है। क्लियर? तो ये भी आपको क्या करना है, याद रखना है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉरुला तथा ब्लास्टुला में एक अंतर लिखिए। मॉरुला क्या पूछ रहा है, मॉरुला और ब्लास्टुला। ब्लास्टुला में क्या करना बच्चा, आपको एक अंतर लिखना है। अब देखो, युग्मनज के विदलन के फलस्वरूप कोशिकाओं से बनी ठोस गेंद सदृश संरचना मॉरुला कहलाती है। ठीक है, अब देखो यहाँ पे जब क्या होगा, जब यहाँ पे नर का प्लस मादा, जब नर और मादा दोनों क्या होंगे, संलयित होंगे, तो संलयित होने से क्या बनाएँगे, युग्मनज। क्या बना दिए, युग्मनज। अब इस युग्मनज यानी कि टू एन है, तो यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा, विदलन। और विदलन की क्रिया में बच्चे आपको ये देखना है कि यहाँ पे विदलन में क्या होता है, समसूत्री विभाजन। क्या होगा, समसूत्री विभाजन। तो समसूत्री विभाजन के दौरान यहाँ पे एक है तो एक से कितने बन जाएँगे, दो बन जाएँगे, दो से कितने बन जाएँगे, चार बन जाएँगे, चार से कितने बन जाएँगे, आठ बन जाएँगे। ठीक है, ठीक है, तो ऐसे ऐसे क्या होती है, संरचना बढ़ती जाती है, तो ये क्या हो जाती है, ठोस गेंद जैसी संरचना बन जाती है। इसी संरचना को क्या बोलते हैं, मारुला कहते हैं। क्या बोलेंगे, मारुला कहते हैं। आगे ब्लास्टुला अवस्था में खोखले गेंद सदृश भ्रूण में कोरक गुहा या ब्लास्टोसिल पाई जाती है। अब देखो जो ब्लास्टुला होता है, ब्लास्टुला अवस्था में खोखले गेंद यानी कि ये ठोस गेंद है और वो क्या हो जाएगा, खोखले गेंद सदृश, सदृश का मतलब सदृश भ्रूण में कोरक गुहा या ब्लास्टो गुहा पाई जाती है। तो ये होते हैं आपके मारुला तथा ब्लास्टुला में एक अंतर। ठीक है, अगर आपके एग्जाम में ये पूछ दे तो आपको यही क्या करना है, लिखना है। ओके, नेक्स्ट।
नर मानव में वृषण उदर गुहा के बाहर क्यों होता है? नर मानव में, ठीक है, यानी कि मानव नर या नर मानव में वृषण उदर गुहा के बाहर क्यों होता है भाई, क्यों होता है? तो देखो, इसको करने से पहले मैं आपको एक डायग्राम देती हूँ, ठीक है। देखो देखो डायग्राम के माध्यम से चीजों को समझोगे तो बहुत ज्यादा क्लियर समझ में आएगी। ये क्या है बच्चे? वृषण कोश, वृषण कोश, वृषण। मुझे नहीं लगता कि इसे इंग्लिश लिखने की जरूरत है, क्योंकि आप लोग इतना बार पढ़ चुके हो तो पता तो हो ही गया होगा आपको, ठीक है, तो मुझे नहीं लगता, ठीक है। इसको बोलते हैं वृषण पालिका। अब इनकी संख्या बच्चा होती है 250, ठीक है, वृषण पालिका। इनके हो-, अंदर होती है शुक्र जनन नलिका। क्या होंगी? शुक्र जनन नलिका। क्या है? शुक्र जनन नलिका। इस शुक्र जनन नलिका में शुक्र नर जन्म कोशिका होती है, जिससे स्पर्म का यानी कि शुक्राणु का निर्माण होता है, ठीक है ना, ध्यान देना। अब देखो, हम कहते हैं कि मानव का, ठीक है, मानव की जो बॉडी टेम्परेचर होता है, ठीक है, जो मानव का जो क्या होता है, बॉडी का ताप होता है, तापमान, बॉडी का तापमान जो होता है थर्टी डिग्री सेल्सियस होता है, लेकिन कितना होता है? थर्टी डिग्री सेल्सियस। लेकिन हम कहते हैं स्पर्म को बनाने के लिए, ठीक है, किसको बनाने के लिए बच्चा? स्पर्म को बनाने के लिए अगर स्पर्म का यानी कि जो वृषण का टेस्टिस का भी अगर थर्टी डिग्री सेल्सियस रहा, टेम्परेचर क्या होगा? थर्टी डिग्री सेल्सियस होगा, तो ये स्पर्म को नहीं बना पाएगा, ठीक है, स्पर्म को क्या करेगा? नहीं बनाना, नहीं बना पाएगा। तो इसका टेम्परेचर क्या होता है, कितना होना चाहिए? दो से, यानी कि बॉडी के टेम्परेचर से दो से या टू पॉइंट फाइव या बोले कि दो से तीन डिग्री सेल्सियस क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए इसका तापमान। जब तापमान कम होगा तो क्या होगा, एक मेल गैमेट का निर्माण होगा। इतनी चीजें क्लियर। अब यहाँ पे देखो आंसर क्या है कि नर मानव में वृषण शरीर से बाहर वृषण कोश में उपस्थित होते हैं। नर मानव में वृषण वृषण कोश के बाहर, ठीक है, ठीक है, वृषण कोश वृषण के बाहर स्थित होते हैं। क्लियर।
वृषण शरीर से बाहर वृषण कोश। वृषण कोश का तापमान शरीर के तापमान से 203 डिग्री सेल्सियस कम होता है, जिस पर शुक्राणु का निर्माण होता है। तो शरीर का तापमान अधिक होने के कारण शरीर के अंदर शुक्राणुओं का निर्माण संभव नहीं है। अतः जन्म के समय वृषण अपने मूल स्थान से हट हट, हटकर वृषण कोश में आ जाते हैं। अब ध्यान देना, ध्यान आपको ये देना है कि यहाँ पे क्या बोल रहा है कि इसका जो, इस वृषण कोश का जो टेम्परेचर है, अगर बॉडी का टेम्परेचर 30 डिग्री है तो इसका क्या होगा, दो से तीन डिग्री सेल्सियस, या मैंने बोला दो से ढाई डिग्री सेल्सियस क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, क्योंकि अगर इतना कम होगा तब जाके शुक्राणु का क्या होगा, निर्माण होगा। क्या होगा, शुक्राणु का निर्माण। ठीक है, यानी कि शुक्र जनन की क्रिया। शुक्राणु निर्माण को क्या बोलते हैं, शुक्र जनन। क्या बोलेंगे, शुक्र जनन की क्रिया कहते हैं। इतनी चीजें बच्चे ध्यान देनी है। अब देखो आगे क्या बोल रहा है, इसे बोल रहा है, ठीक है, शरीर का तापमान अधिक होने के कारण शरीर के अंदर शुक्राणु का निर्माण संभव नहीं है। अगर यहाँ पे बॉडी का टेम्परेचर यानी कि वृषण कोश का टेम्परेचर अगर 30 डिग्री सेल्सियस ही रहा, ज्यादा ही रहा, तो यहाँ पे शुक्र जनन की क्रिया नहीं होगी, और शुक्र जनन की क्रिया से किसका निर्माण हो रहा है, शुक्राणु का निर्माण हो रहा है। ठीक है, किसका निर्माण हो रहा है, शुक्राणु का निर्माण हो रहा है। ठीक है, अब देखो और क्या बोल रहा है यहाँ पे, अतः जन्म के समय वृषण अपने मूल स्थान से हट हट कर वृषण कोश में आ जाते हैं। देखो क्या होता है यहाँ पे, क्या बोल रहा है कि जन्म से पहले, यानी कि जब तक जन्म हुआ है, जब तक जन्म नहीं हुआ है तो वृषण क्या है, प्रेजेंट है। लेकिन क्या होगा कि जब जन्म से के बाद, जन्म के तुरंत बाद क्या होगा, जन्म के समय जो वृषण होगा, ठीक है, ये वृषण क्या होगा, पहले अपने मूल स्थान पे होगा, लेकिन जन्म के समय क्या हो जाएगा, वृषण कोश में उपस्थित हो जाएगा। क्यों उपस्थित हो जाएगा, क्योंकि भाई मेल गैमेट का निर्माण कर, करना है, और मेल गैमेट का निर्माण नहीं होगा तो हमारी मानव जाति की जो एक स्थिरता है वो अपने जीवन की स्थिरता वो नहीं बन पाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, विदलन को परिभाषित कीजिए और विदलन एवं समसूत्री कोशिका विभाजन में अंतर लिखिए। लास्ट क्वेश्चन है कि विदलन को परिभाषित कीजिए और विदलन एवं समसूत्री कोशिका विभाजन में अंतर लिखिए, यानी कि आपको यहाँ पे क्या करना है, अंतर लिखना है। तो देखो, विदलन निषेचन के 24 घंटे के बाद से युग्मनज में विदलन की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। अब देखो, यानी कि यहाँ पे बच्चा अगर देखो, मैं बस शॉर्ट शॉर्ट ले रही हूँ, मेल प्लस फीमेल। बच्चे आपको इतना ध्यान देनी है, समझनी है। यहाँ पे बन जाएंगे बच्चे जाइगोट, और जाइगोट बनने के बाद क्या हो जाएगा बच्चा, क्लीवेज। ठीक है, क्या होने लगेगा, क्लीवेज। तो कितने विदलन के निषेचन के 24 घंटे, यानी कि निषेचन यहाँ पे क्या होगा, 24 घंटे बाद ये क्रिया स्टार्ट हो जाएगी। क्या हो जाएगी, ये क्रिया स्टार्ट हो जाएगी। ओके, युग्मनज का समसूत्री विभाजन द्वारा लगातार बढ़ती हुई संख्या और घटते हुए आकार की कोशिकाओं में सतत विखंडन विदलन कहलाती है। अब अगर विदलन के डेफिनेशन को आपको बोला जाए कि विदलन का क्या होगा, देखो यानी कि यहाँ पे बच्चे आपका जाइगोट है, ठीक है, यहाँ पे क्या है बच्चे, जाइगोट है। अब जाइगोट में देखो हम क्या बोलते हैं, यहाँ से यहाँ से कितनी बन गई, यहाँ से देखो आकार में चेंज होगा, संख्या में ज्यादा होंगे लेकिन आकार क्या होती जाएंगे, इनकी छोटी हो जाएंगी। ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, आकार छोटी हो जाएंगी। इसी तरह यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, आकार में इनका छोटापन आता जाएगा। ठीक है, फिर यहाँ पे क्या हो जाएंगी, आकार में छोटी होती जाएंगी। ठीक है, और आकार में छोटी होने के साथ साथ ये क्या कर लेंगे ना, एक गोद जैसी संरचना बना लेती हैं, और इसी गोद वाली संरचना को हम क्या बोलते हैं, मारुला बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं, मारुला। ठीक है, तो देखो क्या बोल रहा है कि युग्मनज का समसूत्री विभाजन, यानी कि जाइगोट का क्या हो रहा है, समसूत्री विभाजन। ठीक है, ये जाइगोट का क्या हो रहा है, समसूत्री विभाजन द्वारा लगातार बढ़ती हुई संख्या, यानी कि यहाँ पे संख्या, यहाँ पे क्या है बेटा, अगर यहाँ पे एक है, ठीक है, यहाँ पे एक है, यहाँ पे दो, यहाँ पे चार, चार से कितने हो जाएंगे आठ, आठ से सोलह, ये क्या हो, संख्या बढ़ती जा रही है, लेकिन आपको आकार में क्या हो रहा है, चेंज, यानी कि संख्या में बढ़ती जा रही है, संख्या में बढ़ना और आकार में छोटा होना ही क्या कहलाता है, विदलन कहलाता है। सिंपल सी भाषा, विदलन की डेफिनेशन आप क्या बोलोगे कि विदलन में बच्चे आप ये बोलोगे कि देखो विदलन को परिभाषित कीजिए, तो देखो विदलन के 24 घंटे के बाद से ही युग्मनज में विदलन की प्रक्रिया प्रारंभ हो, हो जाती है, और युग्मनज के में लगातार समसूत्री विभाजन से द्वारा लगातार बढ़ती हुई संख्या और घटते हुए आकार की जो क्रिया होती है उस क्रिया को बोलते हैं विदलन, और इंग्लिश में बोलते हैं क्लीवेज। अब आगे क्या है, विदलन और समसूत्री विभाजन में निम्नलिखित अंतर है। आगे अंतर भी पूछा है कि विदलन और समसूत्री विभाजन में अंतर क्या है, तो विदलन और समसूत्री विभाजन में निम्नलिखित अंतर होते हैं, और निम्नलिखित अंतर क्या-क्या होते हैं, विदलन और एक साइड क्या है, समसूत्री विभाजन। अब देखो विदलन युग्मनज में होता है, ठीक है, एक इसमें होगा जाइगोट में।
जाइगोट में होता है। कौन सा? विदलन। और यह दैहिक कोशिकाओं में होता है। विदलन विदलन क्या होगा? जाइगोट में होगा और समसूत्री विभाजन क्या होगा? दैहिक कोशिकाओं में होगा। किसमें होगा? दैहिक कोशिकाओं में। इसमें अंतरावस्था छोटी होती है। अब देखो जो विदलन की प्रक्रिया होती है, इसकी अंतरावस्था छोटी होती है और इसकी अंतरावस्था लंबी होती है। आपने इलेवेंथ में एक चैप्टर आपका रहा होगा, समसूत्री कोशिका विभाजन एवं कोशिका चक्र वाला चैप्टर आपने पढ़ा होगा, तो उसमें एकदम डिटेल से देता है। इसमें अंतरावस्था में केवल डीएनए का संश्लेषण होता है, यानी कि जब विदलन की जो अंतरावस्था होती है उसमें किसका संश्लेषण होगा बच्चे? सिर्फ डीएनए का ही सिंथेसिस होता है, डीएनए का ही संश्लेषण होता है। और इनकी अंतरावस्था में डीएनए और कोशिका द्रव्य दोनों का संश्लेषण होता है, यानी कि इनमें क्या हो जाएगा? इनमें क्या हो जाएगा? डीएनए का हो जाएगा और डीएनए प्लस किसका होगा भाई? साइटोप्लाज्म का। किसका? साइटोप्लाज्म का भी क्या होता है? संश्लेषण होता है, यानी कि सिंथेसिस होता है। नेक्स्ट, अंतरावस्था में कोशिका वृद्धि नहीं होती है। अब देखो जो अंतरावस्था क्या होती है, इनमें क्या होता है? सेल का, ठीक है, सेल ग्रोथ नहीं होती, ठीक है, इसमें क्या होगा? सेल ग्रोथ नहीं होती है, लेकिन लेकिन अंतरावस्था में कोशिका वृद्धि होती है। इनमें क्या होगी? नहीं होगी। और इनमें क्या होगा? सेल का जो ग्रोथ होगा, ठीक है, सेल का क्या होगा? ग्रोथ होगा। इतना ध्यान देना है। भ्रूण के आकार में वृद्धि नहीं होती, यह युग्मनज के आकार का ही बना रहता है। इनके भ्रूण के आकार में वृद्धि नहीं होती, यानी कि जो विदलन होता है भ्रूण के आकार में वृद्धि नहीं होती है, यह युग्मनज के आकार में ही बना रहता है। कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि के साथ साथ आकार में भी वृद्धि होती है। अब समसूत्री विभाजन में क्या होता है कि कोशिकाओं की संख्या में भी क्या हो रहा है? वृद्धि होती है, साथ साथ आकार में भी वृद्धि होती है। यानी कि यानी कि अभी हमने इसका जब क्या करा, इसका जब जाइगोट का विदलन हुआ तो यहाँ पे क्या हो रहा है? संख्या तो बढ़ रही है, संख्या आपकी क्या हो रही है? बढ़ रही है, लेकिन आकार क्या होते जा रहे हैं बच्चे? आपके छोटे होते जा रहे हैं। तो इतनी चीजें आपको ध्यान देनी है, ठीक है। और एक ठोस गोद जैसे सोलह अवस्था वाले को क्या बोलते हैं? मारुला। तो एक ठोस गोद जैसे क्या बनाते हैं? संरचना बना लेते हैं। ओके, तो ये होते हैं आपके समसूत्री और समसूत्री विभाजन और विदलन की डिफिनेशन। तो बच्चे आपको क्या करना है, ये सारी चीजें जितने भी मैंने आपके आज की क्लास में क्वेश्चन करवाई हूँ, इन सारे क्वेश्चन को आपको तैयार रखने हैं, ठीक है। ये नहीं कि अभी बहुत टाइम है तो हम रिवीजन नहीं करेंगे, टाइम बिल्कुल नहीं है, आपको सीरियस होकर पढ़ना। अगर आप अभी से पढ़ना स्टार्ट कर देंगे तो बाद में आपको दिक्कत नहीं होगी। ओके, तो बस आज की क्लास में इतना ही, फिर हम लोग मिलेंगे अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।